इसके बाद्यम से आप लोग लोग के तियार मेरेते हैं, हमेशा गड़बर सरंगर होता रहता है। और यहाँ पर कुछ शर्यंत्यारी लोग हैं, कुछ गिरों पड़ी सक्रेटास काम कर रहा हैं, जो पुरे बौदिक से लगा हुआ है, इस राज के नौजवाद हैं, हमारे जो गुरुष थे और हमारे माताफिता थे, इन लोगों ने तो राज अलग करने के लिए पुरा जिए बर्बाद करते हैं, अब आने वाली प्रीडी को बर्बाद करने की एक शक्रिये की लोग यहा हर रेजर्ट में बोट में जा करना, कभी इसी भी आए, कभी, कौन कुन अजिसी जात करना, इसका कोई परिणाम नहीं हुआ, और नतीजा आज के दिन में वो बच्चे संसाए की चितेगी में नौक नहीं करना, लेकिन ऐसा क्या परिवर्कन हुआ, कि जब हमारी सरकार आई हम लोगों ने दो-दो रेजर्ट का सिर्फिया, एक भी कही कही सी जात्य दायरे में नहीं है, सफलता पुरूवक हम लोगों ने, उन परिक्षाओं को पारिक रखिया, और सुन कर आप लोगों को बहुत दूसी होते हैं, ऐसे खटनाओं से दिल को कितना खंड़क पुस्ता यह मैं नहीं बता सिर्फादार लेकिने, मुझे तो बहुत सखूल मिला, धाइसो बच्चों को हम लोगों ने जैपियसी के माद्यम से वीडियो से लोगत बनाया, और वो धाइसो बच्चों में 33 बच्चे ऐसे थे, जो भी पियल परिवार के थे, कोई भलकूर का बेटा थ कोई सिरी का बेटा, कोई जहसाईया का बेटा, कोई किसान का बेटा, कभी आप नहीं ऐसे जो गुस्ता, आज पूरी मादारी के साथ, बार दर्शना के साथ, आज समस्त्राएं काम कर रही हैं, बीस सालों ने जेपियसी का नियमावली नहीं बना, और यहीं वज़ाएं यहां के नोजवारों का बरिशना के साथ, उस नियमावली को हम लोगों ने बनागा, अभी भी बिबस्ता में ऐसे जंग लगे हुए हैं, जिसके हुए से आज मुझे भी काम करने में कही ज़नी आ और जब देजी से काम करते हैं, जंकल्यान की काम करते हैं, यहां की बात करते हैं, यहां की बात करते हैं, यहां के नोजवारों को स्वारवगार के बात करते हैं, यहां के नोजवारों को स्वारवगार के बात करते हैं, यहां के नोजवारों को स्वारवगार के बाते हैं, तो हमारी विवस्थाओं में भी कुछ अर्चने डाल की है और साथ साथ में हमारी राजिती प्रोडी लोग भी उतना लंगी मार में सिभाज दे रहते हैं अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकेन बटन दबाना ना भूले